नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल learn math easily में। आज के वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट डेफिनेशन जो है वेक्टर्स की वो डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसे हम कहते हैं Orthogonal Vectors. Orthogonal Vectors का क्या मतलब होता है? हमने जब इनर प्रोडक्ट स्पेस करा था तब हमने ये सेकंड प्रॉपर्टी करी थी इनर प्रोडक्ट स्पेस की, कि अगर हमारे पास में दो वेक्टर्स हैं, सेम सॉरी एक वेक्टर है जिसका उसके साथ में अगर हम इनर प्रोडक्ट लेते हैं, अगर वो ज़ीरो आता है तो हमारे पास में क्या होता है, if and only if u is equal to zero, यानी कि जो वेक्टर है वो खुद में खुद जो है वो ज़ीरो हो जाएगा। लेकिन हमने उस वक्त बात नहीं करी थी कि दो अलग वेक्टर्स का इनर प्रोडक्ट अगर ज़ीरो आता है, वैसी कंडीशन में हमारे पास में क्या चीज़ होगी। तो वही चीज़ हम आज के वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं कि सपोज हमारे पास में v जो है वो इनर प्रोडक्ट स्पेस है ओवर अ फील्ड F, तो हमारे पास में अगर दो वेक्टर्स हैं u v belongs to V such that अगर हमारे पास में u और v का जो इनर प्रोडक्ट आ रहा है वो आ रहा है ज़ीरो, ऐसी कंडीशन में हम ये कहेंगे कि u जो है वो v का से ऑर्थोगोनल है। हम ये कहेंगे u is said to be orthogonal to v। हम ये कहेंगे कि u जो है वो v के साथ में ऑर्थोगोनल है। ये हमारे पास में ऑर्थोगोनैलिटी की डेफिनेशन है। एक और चीज़ ये इसके साथ में ये है कि अगर u जो है वो v से ऑर्थोगोनल है तो v जो है वो भी u से ऑर्थोगोनल होगा। किस तरह से? क्योंकि अगर हमारे पास में u v is equal to zero है तो हमारे पास u v बार जो है वो भी इक्वल टू ज़ीरो बार हो जाएगा। दोनों साइड हम बार ले रहे हैं, इसका मतलब v u जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, ज़ीरो का कॉन्जुगेट क्या है, खुद ज़ीरो ही। इसका मतलब क्या हो गया, v is said to be orthogonal to u। और हम क्या कहेंगे जब हमारे पास में इनर प्रोडक्ट u v जो है वो ज़ीरो होगा, हम ये कहेंगे कि u and v are orthogonal to each other। और ये हमारे पास में ऑर्थोगोनल का कॉन्सेप्ट था। तो चलिए मैं इसकी फॉर्मल डेफिनेशन जो है वो आपको लिख के बताती हूँ। तो फॉर्मल डेफिनेशन इसकी कुछ इस तरह से है, let V be an inner product space, let U V belongs to V be any elements, U is said to be orthogonal to V orthogonal to V if inner product of U V is equal to zero. हम कब कहेंगे कि u जो है वो v से ऑर्थोगोनल है? जब हमारे पास में जो इनका इनर प्रोडक्ट आएगा वो आएगा ज़ीरो। और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि अगर हमारे पास में u जो है वो v से ऑर्थोगोनल है तो v जो है वो u से भी ऑर्थोगोनल होगा। इस चीज़ को भी मैं फॉर्मली लिख देती हूँ आपको। If u is orthogonal to v then v is orthogonal to u, orthogonal to u, and we say u and v are orthogonal vectors. यहाँ पर हम ये कह रहे हैं कि u and v orthogonal कब होंगे? जब उनका आपस में इनर प्रोडक्ट जो है वो ज़ीरो आएगा। लेकिन हमें ये चीज़ बिल्कुल नहीं पता है कि u का u के साथ में इनर प्रोडक्ट क्या आ रहा है और v का v के साथ में इनर प्रोडक्ट जो है वो क्या आ रहा है। हमें ये चीज़ तो पता है इनर प्रोडक्ट स्पेस की डेफिनेशन से कि वो हमेशा greater than equal to zero होता है, सेम वेक्टर्स का इनर प्रोडक्ट इनर प्रोडक्ट। तो यहाँ पर inner product of U U greater than equal to zero है, ये हमें पता है। Inner product of V V जो है वो भी greater than equal to zero है, ये हमें पता है। लेकिन एग्जैक्टली इनकी क्या वैल्यू है वो हम नहीं जानते हैं। और इसमें अगर हम एक कंडीशन और ऐड कर दें, यानी कि हम ये कंडीशन ऐड कर दें यहाँ पर कि u और v जो है वो तो ज़ीरो है, उसी के साथ साथ हमारे पास में inner product of U U जो है वो वन है and inner product of V V जो है वो वन है, यानी कि सेम वेक्टर्स का जो इनर प्रोडक्ट आ रहा है वो वन आ रहा है और उन्हीं का आपस में जो इनर प्रोडक्ट आ रहा है वो ज़ीरो आ रहा है। तो ऐसी कंडीशन में हम ये कहेंगे कि ये जो इनर प्रोडक्ट है, सॉरी ये जो सेट है you we, ये एक Orthonormal Set है, is called orthonormal set. इसकी फॉर्मल डेफिनेशन मैं आपको लिख देती हूँ। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सिर्फ दो वेक्टर्स की एक्सप्लेनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से, लेकिन अगर हमारे पास में v जो है वो एक इनर प्रोडक्ट स्पेस है और x one, x two and so on x n जो है वो इस v का एक सबसेट है, तो हम इस सेट, इसको अगर हम S बोलते हैं, इस सेट S को हम ऑर्थोनॉर्मल कब कहेंगे? जब हमारे पास में इनर प्रोडक्ट आएगा एक्स आई एक्स जे का zero for all I not equal to j। मतलब किसी भी एलिमेंट का उससे अपने से अलग दूसरे एलिमेंट के साथ में इनर प्रोडक्ट अगर ज़ीरो आ रहा है, उसी के साथ साथ में कोई भी एलिमेंट आप इसका उठा लोगे, उस एलिमेंट का खुद के साथ में जो इनर प्रोडक्ट आ रहा है वो वन आ रहा है फॉर ऑल I. तो ऐसी कंडीशन में हम उस सेट को कहते हैं Orthonormal Set. यहाँ पर Orthogonal Set अगर होती ये वाली एस, तो यहाँ पर सभी एलिमेंट्स का एक दूसरे के साथ में इनर प्रोडक्ट ज़ीरो आ जाता। लेकिन इस सेट को हम ऑर्थोनॉर्मल कब कहेंगे, जब हर एक एलिमेंट का उसी एलिमेंट के साथ में इनर प्रोडक्ट जो है वो वन आएगा। तो ऑर्थोनॉर्मल की जो कंडीशन है वो थोड़ी सी और हायर कंडीशन हो जाती है ऑर्थोगोनल से। तो इसकी फॉर्मल डेफिनेशन जो है वो मैं आपको लिख के बताती हूँ। A subset, a subset x one, x two and so on xn of inner product space V is called is called an orthonormal set if first condition हमारे पास में क्या है, inner product xi xj is equal to zero for all I not equal to j। यानी कि हमारे पास में वो सभी एलिमेंट्स जो एक दूसरे से अलग हैं उनका आपस में इनर प्रोडक्ट जो है वो ज़ीरो आना चाहिए। यही इसका मतलब है inner product x i x j is equal to zero for all I not equal to j। And second condition है हमारे पास में inner product of x i x i is equal to zero for all I। ये हमारे पास में ऑर्थोनॉर्मल सेट की डेफिनेशन थी। अब एक रिमार्क बताती हूँ मैं आपको, जैसा कि मैंने आपको ये बताया था कि ऑर्थोनॉर्मल वाली जो कंडीशन है वो हायर है ऑर्थोगोनल से, तो यही रिमार्क है। और उसको प्रूफ करने के लिए मैं एक एग्जांपल की मदद लूँगी, यानी कि एक ऐसी सेट जो कि हमारे पास में ऑर्थोनॉर्म ऑर्थोगोनल तो आ रही है बट वो ऑर्थोनॉर्मल नहीं आ रही है। Every orthonormal set every orthonormal set is an orthogonal set but not conversely.
इसके लिए एक एग्जाम्पल की मदद लेंगे हम। यहाँ पर हम v लेते हैं, let v is equal to r cube, यानी कि r cross r cross r which is equal to, इसमें किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे, triplets alpha one, alpha two, alpha three such that alpha I belongs to R। ये आ गया हमारे पास में। अब यहाँ पर आप देखोगे define this from V cross V to F by, हम इसको किस तरह से डिफाइन कर रहे हैं इस मैपिंग को कि inner product of U V is equal to alpha one beta one plus alpha two beta two plus alpha three beta three, जहाँ पर हमारे पास में u जो है वो है triplet alpha one alpha two alpha three और v जो है triplet beta one beta two beta three. अब यहाँ पर हम एक सबसेट कंसिडर करते हैं VECTOR SPACE का। Consider S is equal to W one W two, ये हमने सबसेट कंसिडर कर लिया, जहाँ पर W one जो है और W two जो है वो होंगे इसी फॉर्म के। तो हमारे पास W one जो है वो आ रहा है वन टू थ्री और W two जो है वो आ रहा है फोर वन माइनस टू। अब हम इन दोनों प्रोडक्ट्स का inner products inner product consider करते हैं। Inner product of W one W two which is equal to क्या होगा, कोऑर्डिनेट वाइज मल्टीप्लिकेशन और उनको ऐड कर दिया गया है, तो ये आ गया one plus one into four plus two into one plus three into minus two. तो यहाँ पर ये क्या आ गया, four plus two minus six is equal to zero. Therefore W one W two जो है ये आपस में क्या हो गए, Orthogonal Vectors हो गए, are orthogonal vectors in V। तो हमारे पास में अगर हम सेट कंसिडर करें S is equal to W one W two, तो ये हमारे पास में क्या आ गई, एक Orthogonal Set आ गई। कोई भी एक सेट जिसके सभी एलिमेंट्स जो हैं वो आपस में अगर ऑर्थोगोनल होंगे तो वो वाली जो सेट होगी वो Orthogonal Set हो जाएगी। Therefore S is equal to W one W two is orthogonal set in V. But आपस में ये वेक्टर्स जो हैं इनका इनर प्रोडक्ट जो है वो क्या आता है वो चेक करना अभी बाकी है, तभी हम ये कह सकेंगे कि ये Orthonormal Set आ रही है या फिर वो नहीं आ रही है। तो हम यहाँ पर इनर प्रोडक्ट कंसिडर करते हैं डब्ल्यू वन और डब्ल्यू वन का आपस डब्ल्यू वन और sorry W one W one का, तो ये हमारे पास में क्या आ गया one into one plus two into two plus three into three, ये आ गया one plus four plus nine which is equal to fourteen. ये किसके बराबर नहीं है, ये नहीं है वन के बराबर। Therefore S is not an orthonormal set in V, orthonormal set in V। क्योंकि Orthonormal Set होने के लिए कंडीशंस क्या ज़रूरी होनी चाहिए थी, यहाँ पर जो हम सेट S ले रहे हैं वो हमारे पास में है डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू, तो हमारे पास में ऑर्थोनॉर्मल के लिए कंडीशन ये थी कि इनका आपस में जो इनर प्रोडक्ट है वो ज़ीरो होना चाहिए, उसी के साथ साथ में डब्ल्यू वन का डब्ल्यू वन के साथ में इनर प्रोडक्ट जो है वो वन होना चाहिए और डब्ल्यू टू का डब्ल्यू टू के साथ में इनर प्रोडक्ट जो है वो वन होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर डब्ल्यू वन का डब्ल्यू वन के साथ में इनर प्रोडक्ट जो है वो वन के बराबर नहीं है। देयरफॉर हमारे पास में S जो है वो एक Orthonormal Set नहीं है V का। तो इस तरह से हमारे पास में Orthogonal Vectors और Orthonormal vectors या फिर Orthonormal Set, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है वो यहीं पर ही कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे बढ़ते हुए कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ें जो है इनर प्रोडक्ट स्पेस की वो डिस्कस करेंगे। अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और फ्यूचर में इसी तरह से हायर मैथमेटिक्स के वीडियोस देखने के लिए learn math easily चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this.